दोस्तों, आज से करीब सात दिन पहले यानी कि चार मई की रात की बात है। इस वक्त मैं जहां खड़ा हूं, मेरे पीछे जो आपको दो कच्चे झोंपे नजर आ रहे हैं, यहां पर एक पति और पत्नी निवास कर रहे थे। दरअसल इस घर में तीन दिन पहले ही वो आए थे। इससे पहले वो अपने परिवार के लोगों के साथ थे और तीन दिन पहले ही उनका घर से अलग रहने का उन्होंने निर्णय लिया था। और जो उस घर की पत्नी थी वो अपने पीहर थी, पीहर से सीधी उसकी माँ उसे इसी घर में पहुंचाने आई थी और अपने पति के साथ चार मई की रात को करीब दस साढ़े दस बजे तक यहाँ पर दोनों थे। लेकिन उसके बाद से उस महिला का पति वो गायब है। सात दिन हो गए हैं। परिवार के लोग, पुलिस, तमाम लोग अलग अलग प्रयास कर रहे हैं कि उसका पता लग जाए, लेकिन पिछले चार दिनों से, सात दिनों से उस व्यक्ति का कोई सुराग नहीं है। और इस बात को लेकर ये बात भी सामने आई है कि इस घर में जो व्यक्ति गायब हुआ है वो और उसकी पत्नी दोनों ही थे, उनका कोई अभी बच्चा नहीं है क्योंकि उनकी शादी को अभी बीस महीने ही हुए हैं। और ऐसी बात भी सामने आई है कि जहां पर जब ये सुबह इनके परिवार के लोगों को मालूम चला कि वो आखिर कहाँ गया है, यहाँ पर पहुंचे तो यहाँ पर खून भी बिखरा हुआ था, ऐसा इनका कहना है। हालांकि उसके बाद पुलिस भी यहाँ पर पहुंची है और तमाम प्रकार के प्रयास किए जा रहे हैं कि आखिर क्या हो गया जो सात दिन से एक युवक जिसकी शादी बीस महीने पहले हुई थी और अपने घर से अलग रहने का निर्णय भी उसने महज तीन दिन पहले ही लिया था। क्या पूरी कहानी है, मैं तमाम पूरी आप लोगों को जानकारी दूंगा और उस जो युवक हैं उसके माता पिता से भी बात करने की कोशिश करूंगा। लेकिन इसमें सबसे बड़ा ट्विस्ट है वो ये है कि जैसे ही वो युवक घर से गायब होने की इनकी सूचना मिली, उसके बाद से उसकी जो पत्नी है वो इसके घर को छोड़कर वापस अपने पीहर चली गई है। हालांकि इनके परिवार के जो लोग हैं, युवक के परिवार के लोग हैं, वो कई प्रकार के आरोप भी लगा रहे हैं। क्या उनके आरोप हैं हम लोग वो भी जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस घर में रहने वाला युवक पिछले सात दिन से कहाँ गायब है। ऐसा बताया जा रहा है, मेरे सहयोगी से कहूंगा कि उनका ऐसा कहना है कि जो यहाँ से रात को करीब ग्यारह बजे उस युवक का जो व्हाट्सअप है वो चालू था और उसके बाद से उसकी जो पत्नी है उसका व्हाट्सअप साढ़े ग्यारह बजे तक चालू था और उसके बाद से इस रास्ते वो युवक है कहीं गया है। ऐसे पैरों के निशान भी है, किसी अन्य के पैरों के भी निशान थे कि नहीं थे, इनका ऐसा कहना है, क्योंकि स्कूली बच्चे जो हैं सुबह इस रास्ते पर चले गए थे और पशुओं की भी यहाँ पर आवाजाही हो गई थी। साथ ही साथ इन्होंने ये भी आरोप लगाए हैं कि उस महिला के जो पैरों के निशान हैं वहां पर उस महिला ने किसी अन्य पुरुष के पैरों के निशान पर भी पैर रखे हैं, ऐसी बात सामने आई है। और ऐसा बताया जा रहा है कि रात को जब वो युवक घर से गायब हुआ है या फिर उसे गायब किया गया है, क्या पूरी बात है वो इनसे जानेंगे। उसका इनका ऐसा कहना है कि उसकी जो पत्नी थी वो पास ही के घर में कहीं पर गई और वहां कुछ छाछ या दूध पहुंचाने के लिए भी गई होगी, ऐसी बात भी सामने आई है। ये घटना राजस्थान के बाड़मेर जिले के सदर थाना क्षेत्र के सनावड़ा गांव की है और इस सनावड़ा गांव में जो ये हादसा, ये पूरी की पूरी घटना हुई है, उसके बाद से इनके परिवार के लोगों ने कल बाड़मेर जिला पुलिस अधीक्षक से मिलकर उनको ज्ञापन भी सौंपा था। और मेरे सहयोगी से कहूंगा कि ये घर भी पूरी तरीके से दिखाएं जहां पर ये घटना कारित हुई है और ये रास्ता जो है इस रास्ते से गई है।
जो युवक है वो गायब हुआ है। ये तमाम प्रकार की जो बातें हैं वो मैं आप लोगों को जरूर दिखाऊंगा और इनके परिवार के जो लोग हैं उनसे भी बात करने की कोशिश करूंगा, युवक की माँ है उनसे भी बात करने की कोशिश करूंगा और जानने की कोशिश करूंगा कि दरअसल ये घटना क्या हुई है और उस युवक का फोटो है वो भी दिखाने की मैं कोशिश करूंगा कि उनका जो फोटो है वो कैसा दिखता है। लेकिन कहीं ना कहीं ये आरोप लगा रहे हैं कि उस युवक के साथ कोई अप्रिय घटना हो चुकी है, ऐसा इनका आरोप है, क्योंकि उन्होंने खून के धब्बे भी दिखे हैं, खून के निशान भी दिखे हैं और उसके बाद से इनका ऐसा कहना है कि जहां सड़क इन घर का रास्ता जहां पर सड़क पर पहुंचता है वहां पर भी खून के कुछ निशान हमें मिले हैं। तो क्या पूरी बात है वो हम आपको यहाँ पहुंचकर, मौके पर पहुंचकर पूरी बात समझाने की कोशिश करेंगे। ये घर जहां पर आप देख रहे हैं, जहां पर दो झोंपे हैं, दोनों झोंपों के आगे ताले लगा रखे हैं, दूसरी तरफ एक कमरा भी बना हुआ है जिसके अंदर पशुओं के लिए चारा रखा हुआ है और इस घर में इन्होंने तीन दिन पहले ही निवास किया था, यानी।